वाटर रिटेंशन ये शब्द कई दफिया आप सुनते होंगे, लेकिन ये है क्या और क्या ये हमारे शरीर को नुकसान पहुंचा सकता है। दरसल वाटर रिटेंशन की वज़े से शरीर के कुछंगों में पानी जमा हो जाता है, जिससे हाथ, पैर, चेहरे और पेट की मांस पेशियों में सूजन आ जाती है, पैरो, एडियों और टांगों में दर्ध होने लगता है, शरीर के टिशूस में पानी जमा होने लगता है। और इसे संतुलित रखने के उपाय क्या है। सबसे पहले जानते हैं वाटर रिटेंशन के कारण क्या है। वाटर रिटेंशन कई वजहों से हो सकता है। नमक का अधिक सेवन करना एक प्रमुख वजह है। नमक का अधिक सेवन करने से शरीर में सोडियम का इस्तर बढ़ जाता है, इसलिए वाटर रिटेंशन से छुटकारा पाने के लिए, अपने खाने में नमक का इस्तमाल परियाप्त मात्र में ही करें, साथ ही महलाओं में हार्मोनल, असंतुलन, अधिक शुगर का सेवन, हिर्द हैं, विटमिन सी वाली चीजों का इस्तमाल करें, तनाव पर काबू पाना जरूरी है और नियमित तौर पर एक्सरसाइस करें, सवाल यह है कि क्या ना खाएं, डिबाबंद खाना ना खाएं, किसी भी तरह के रिफाइन आइटम को खाने में शामिल ना करें, अलकोहल और ध